स्वागत है आप सभी का, और जिसने भी 62 को नहीं देखा जाके देख लेना, तभी दोनों की कनेक्शन मिल पाएगी। तो वीडियो को मैं शुरू कर लेता हूँ। तो ऐश फाइनली टोबियस के साथ मीटअप कर लेता है और बात करते हैं दोनों ट्रेनिंग के लिए। और ऐश बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग करता है टोबियस के साथ और वो अपने ग्रैंड मास्टर को हराने के लिए बहुत पावरफुल बन चुका होता है। तभी ऐश चला जाता है घर पर और कल सुबह मैच थी ऐश का और ऐश सो जाता है और कल सुबह उठ के देखता है कि वो अभी बहुत लेट हो चुका है। तभी फिर भी ऐश कोशिश करता है जल्द से जल्द गलार के स्टेडियम में पहुंचने को और ऐश गलार के स्टेडियम में पहुंच जाता है। वहां पर सब लोग इंतज़ार कर रहे थे ऐश का और इतने सारे ऑडियंस और ग्रैंड मास्टर और ऐश के डैड, ऐश के मॉम सभी वहीं पर होते हैं और ऐश को कहते हैं तुम इतने लेट क्यों आए ऐश। तभी ऐश कहता है वो दरअसल मैं फंसा हुआ था घर पर। तो ऐश कहता है ग्रैंड मास्टर तो बैटल को शुरू की जाए। तभी ग्रैंड मास्टर कहते हैं ठीक है ऐश, मैं भी बहुत उत्सुक हूँ तुमसे बैटल करने के लिए। तो रेफरी बोलता है ये बैटल pokemon सबसे पावरफुल होने वाला है और वर्ल्ड का सबसे नंबर वन बैटल होने वाला है, क्योंकि एक pokemon मास्टर और एक pokemon ग्रैंड मास्टर के बीच बैटल है ये। और ऐश अपने pokemon मास्टर का खिताब बचाने के लिए पूरी ताकत लगा देता है। तभी ऐश अपने फर्स्ट pokemon ग्रीन निंजा को चूज़ करता है। उधर से ग्रैंड मास्टर अपने फर्स्ट लूगिया का, और ये बैटल होने वाली थी थ्री we three Pokemon के बीच और दोनों के पास एक एक फिनोमेना इस्तेमाल करने के लिए होता है। तभी ऐश अपने ग्रीन निंजा को आते ही नाइट स्लैश इस्तेमाल करने बोलता है और उधर से ग्रैंड मास्टर अपने फेवरेट लूगिया को एयर एरियल एस इस्तेमाल करने बोलते हैं और दोनों अटैक टकरा जाते हैं। तभी ऐश बोलता है अपने ग्रीन निंजा को ठीक है ग्रीन निंजा कट इस्तेमाल करो। तभी ग्रीन निंजा कट इस्तेमाल करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। तभी लूगिया एरोब्लास्ट करता है। ग्रैंड मास्टर कहते हैं एरोब्लास्ट लूगिया, और ये सीधा ग्रीन निंजा को लग जाता है। ग्रीन निंजा दूर जाके गिरता है और ऐश देखता है कि ग्रीन निंजा कमज़ोर पड़ रहा था। तभी ऐश बोलता है ग्रीन निंजा तैयार हो। तभी ग्रैंड मास्टर समझ जाते हैं कि ऐश क्या करने वाला है और ऐश और ग्रीन निंजा दोनों बॉन्ड एवोल्यूशन में चले जाते हैं और एक ग्रीन निंजा के ऊपर जायंट शूरिकन बन जाता है और ऐश बोलता है ग्रीन निंजा वाटर शूरिकन। तभी green ninja normal water shuriken कर देता है इस बार और सीधा लूगिया को हीट हो जाता है और बहुत डैमेज पहुँच पहुँच जाता है लूगिया। तभी ग्रैंड मास्टर कहता है लूगिया एरोब्लास्ट से ख़त्म कर दो। तभी ऐश भी अपने ग्रीन निंजा को जायंट शूरिकन करने बोलता है और एरोब्लास्ट और जायंट शूरिकन टकरा जाता है और एकदम से स्टेडियम हिलने लग जाता है धमाके के कारण। और हम देखते हैं कि दोनों ही Pokemon को हिट हो चुके हैं एक दूसरे के अटैक और दोनों ही नीचे गिरे हुए होते हैं, पर अभी कोई उठने की हालत में नहीं था। तभी रेफरी बोलने वाला होता है, एकदम से ash का ग्रीनिंजा उठ जाता है और उसका बॉन्ड एवोल्यूशन अभी टूटा नहीं था। और हम देखते हैं कि ash और ग्रीनिंजा का बॉन्ड एवोल्यूशन 200% इम्प्रूव हो चुका है और दोनों बहुत ही पावरफुल हो चुके हैं। तभी ग्रैंड मास्टर इस बैटल को हार चुके होते हैं और रेफरी बोलता है इस राउंड का विनर है ग्रीनिंजा और ash लोगिया हार चुका है। तभी ग्रैंड मास्टर डरने लग जाते हैं और ग्रैंड मास्टर अपने सेकंड Pokemon को निकालते हैं।
तो हेलो there, video ख़त्म होती है और बहुत दिनों के बाद ग्रैंड मास्टर का पार्ट लाया हूँ, देख लेना पूरा। बाय।
तो Ash versus his dad part 64 में स्वागत है आप सभी का गाइस। और जिसने भी पार्ट 63 को नहीं देखा जाके देख लेना, लिंक इन the description. तो वीडियो को मैं शुरू कर लेता हूँ जल्द से जल्द। तो ग्रैंड मास्टर का लोग हार चुका था और रेफरी अनाउंस करता है कि ash जीत चुका है सेकेंड राउंड को और दोनों के पास एक एक Pokemon बचते थे। ग्रैंड मास्टर तभी अपने दूसरे यानी कि लास्ट Pokemon को निकालते हैं जो कि होता है मोल्ट्रेस। और ash उस मोल्ट्रेस को देख के थोड़ा घबराता है क्योंकि ash ने भी पहले पिछली बार मोल्ट्रेस के साथ बैटल करके हार गया था। तभी ग्रैंड मास्टर कहते हैं मोल्ट्रेस फ्लेम चार्ज। तभी ash भी अपने ग्रीनिंजा को वाटर पल्स इस्तेमाल करने बोल देता है। अभी फ्लेम चार्ज पर इतना पावरफुल होता है कि वाटर पल्स को चीरते हुए ग्रीनिंजा को हिट कर देता है और ग्रीनिंजा बहुत ही डैमेज हो चुका था और ash बहुत दबाव में था क्योंकि ग्रीनिंजा ही उसका लास्ट Pokemon बचा हुआ था और ash का अगर ग्रीनिंजा हार जाएगा तो वो ग्रैंड मास्टर बन नहीं पाएगा। तब ash अपने ग्रीनिंजा को बोलता है ग्रीनिंजा नाइट स्लैश इस्तेमाल करो डबल टीम के साथ। तभी ग्रीनिंजा डबल टीम करता है और नाइट स्लैश से मोल्ट्रेस के पास जाके हिट करने वाला आता है। तभी ग्रैंड मास्टर कहते हैं मोल्ट्रेस फ्लेम थ्रोअर करो। तभी फ्लेम थ्रोअर से ग्रीनिंजा को दूर ढकेल देता है मोल्ट्रेस। और ग्रीनिंजा भी बहुत ही पावरफुल होता है क्योंकि इतना बैटल कर चुका था ग्रीनिंजा, फिर भी हार नहीं मानता। तभी ash और ग्रीनिंजा की बॉन्डिंग बढ़ने लग जाती है और वो, वो दोनों बहुत ही शक्तिशाली बन चुके होते हैं। और ash बोलता है ग्रीनिंजा अब हम बैटल को ख़त्म करना ही पड़ेगा, तुम तुम्हें भी बहुत डैमेज पहुंच चुका है। तभी ash और ग्रीनिंजा दोनों मिलकर वाटर शूटिंग करते हैं, वो भी जाइंट। तो ग्रैंड मास्टर इसको देख के फिर से डरने लग जाते हैं। पर इस बार ग्रैंड मास्टर अपने मोल्ट्रेस को सबसे पावरफुल अटैक फायर ब्लास्ट करने बोलते हैं और मोल्ट्रेस का फायर ब्लास्ट इतना गर्म होता है कि स्टेडियम के सारे के सारे लोग ऑडियंस को गर्मी फील होने लगती है, पसीना टपकने लगता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि शूरिकन और फायर ब्लास्ट टकरा जाते हैं और एक बहुत बड़ा धमाका होता है और स्टेडियम भी कांप जाता है उस धमाके की वजह से और दोनों अटैक मैशअप हो जाते हैं। पर हमें दिखता है कि ग्रीन जगह शूरिकन ब्लास्ट बर्न फायर ब्लास्ट को काटते हुए सीधा मोल्ट्रेस को हिट करा देता है और दोनों की दोनों pokemon नीचे गिरे हुए होते हैं और ग्रैंड मास्टर को लगने लग गया था कि वो अब हार जाएंगे। तभी हमें देखने को मिलता है कि मोल्ट्रेस भी अभी तक उठ नहीं पा रहा था, ग्रीन निंजा भी उठ नहीं पाता, तभी रेफरी कुछ बोल नहीं पाता था। सारे के सारे ऑडियंस बहुत ही कंफ्यूज थे कि कौन सा pokemon जीतेगा और ash का ग्रीन निंजा अभी तक अपने बॉन्ड एवोल्यूशन को तोड़ा नहीं था और ग्रैंड मास्टर का मोल्ट्रेस उठने का नाम नहीं ले रहा था। तभी हमें देखने को मिलता है कि मोल्ट्रेस खड़ा हो जाता है और ash का ग्रीन निंजा का बॉन्ड एवोल्यूशन टूट जाता है और देखते हैं कि इतनी पावरफुल टक्कर के बाद ग्रैंड मास्टर फिर से अपने बैटल को जीत कर ग्रैंड मास्टर के खिताब को हासिल कर लेते हैं और ash अभी तक ग्रैंड मास्टर बन नहीं पाता और ash बहुत निराशा हो जाता है। तभी स्टेडियम से ash के डैड नीचे आते हैं और ash को कहते हैं, वाह ash, तुमने सारे बैटल में से इस बैटल को इतनी अच्छी तरह से लड़ा और मुझे गर्व है कि तुम मेरे बेटे हो। तभी ash भी खुश हो जाता है और ग्रैंड मास्टर भी कहते हैं आकर, ash सच में तुम एक वाकई बहुत ही पावरफुल ट्रेनर हो और इस बार तुम फिर से अच्छी ट्रेनिंग करोगे तो मुझे हरा दोगे, मुझे ये इतना पता है। तभी ash बहुत खुश हो जाता है और ग्रैंड मास्टर ये भी कहते हैं कि ये बैटल दुनिया का सबसे ताकतवर बैटल था जो तुम्हारे और मेरे बीच था और ash मैं तुम्हारे लिए इंतज़ार करूँगा, तुम अपनी पूरी ट्रेनिंग करके आओ और मुझे हरा दो, मुझे गर्व होगा कि तुम मुझे हराओगे। तभी ash चले जाता है स्टेडियम से बाहर और ash का भी फैन बेस बढ़ जाता है और बहुत सारे ऑडियंस ash को पसंद करने लग जाते हैं ash की बैटल स्टाइल को देखकर, स्ट्रैटेजी को देखकर। और ash बहुत ही पावरफुल बन रहा था साथ ही साथ। और तभी टोबियस भी ash से मिलता है स्टेडियम के बाहर और कहता है, ash तुम सच में एक हुनरबाज ट्रेनर हो और मुझे इतना पता है कि तुम ग्रैंड मास्टर को अगली बार हरा दोगे। तुम बिना लेजेंडरी pokemon के भी इतने पावरफुल हो, तो अगर तुम लेजेंडरी pokemon को अपने साथ ले लोगे तो तुम पूरी दुनिया का सबसे पावरफुल ट्रेनर बन सकते हो। और ash तभी ये सोचता है और ash चला जाता है अपने ट्रेनिंग के लिए और टोबियस के साथ दोनों एक सुनसान इलाके में जाते हैं जो कि ash का पसंदीदा इलाका होता है और टोबियस और ash बैटल करते हैं और टोबियस और ash का बैटल भी बहुत ही पावरफुल होता है और दोनों करीब दो घंटे तक बैटल की ट्रेनिंग करते हैं। तभी ash अपने ग्रीनिंजा, चारिज़ार्ड और इन्फर्नेप इन तीनों को भी ले लेता है अपने साथ में। अब ग्रैंड मास्टर के साथ six v six next battle करेगा और ग्रैंड मास्टर को हराएगा बोल के वो टोबियस के साथ ट्रेनिंग करने लग जाता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि टोबियस अपने रेक्वेजा को निकाल लेता है और ash रेक्वेजा को देख के घबराता है कि और टोबियस को बोलता है, टोबियस तुम्हारे पास रेक्वेजा भी है? तभी टोबियस कहता है, हाँ ash मेरे पास रेक्वेजा भी है और तुम अगर ग्रैंड मास्टर को हरा दोगे और मुझसे बैटल करोगे तो मैं तुम्हें एक शर्त रखता हूँ कि तुम्हें दो लेजेंडरी Pokemon तुम्हारे पास होने चाहिए, वरना मैं तुमसे बैटल नहीं करूँगा ash. तभी ash कहता है ठीक है, मैं ग्रैंड मास्टर को अपने नॉर्मल Pokemon से हराऊंगा और तुमको मैं अपने मिथिकल और लेजेंडरी Pokemon के साथ में हराऊंगा और तुम भूल नहीं पाओगे, ऐसी हार दूंगा तुम्हें। तभी टोबियस भी कहता है ठीक है ash, मैं इंतज़ार करूंगा। और ash और टोबियस रेक्वेजा की मदद से बहुत अच्छी ट्रेनिंग होती है ash की, और ash भी अपने पूरे जुनून के साथ टोबियस के साथ प्रैक्टिस कर रहा होता है। तभी ash बोलता है ठीक है टोबियस, हम इस प्रैक्टिस को बैटल में उतार लेते हैं। तभी टोबियस भी कहता है ठीक है ash. तभी टोबियस अपने रेक्वेजा को ड्रैगन असेंट फर्स्ट अटैक करने बोलता है। तभी ash अपने इन्फर्नेप को मार्क पंच इस्तेमाल करने बोलता है और सीधा मार्क पंच ड्रैगन असेंट से हिट हो जाता है और तो इन्फर्नेप वन शॉट में ही डिफीट हो चुका होता है। तभी ash देख के घबरा जाता है, टोबियस का डाकरा इतना, टोबियस का रेक्वेजा इतना पावरफुल है। तभी ash अपने तीसरे Pokemon को निकालता है जो कि होता है चारिज़ार्ड, और चारिज़ार्ड बहुत ही पावरफुल बन चुका था और ash आते ही चारिज़ार्ड को जेड मेगा इवॉल्व कर देता है टोबियस के खिलाफ और चारिज़ार्ड को बोलता है जेड फायर ब्लास्ट। तभी उधर से टोबियस फिर से अपने रेक्वेजा को ड्रैगन, ड्रैगन असेंट करने बोलता है। तभी दोनों अटैक टकरा जाते हैं और रेक्वेजा को इस बार डैमेज पड़ जाता है, पर चारिज़ार्ड को हिट लगने के बाद चारिज़ार्ड डिफीट हो चुका होता है। तभी हमें दिखाता है कि ash बोलता है तो टोबियस तुम वाकई में एक मल्टीवर्स चैंपियन हो। तभी ash और टोबियस प्रैक्टिस करते रहते हैं और उनके सामने अचानक वो अननोन मास्टर आ जाता है ash के सामने और ash कहता है अननोन मास्टर आप आ गए। तभी टोबियस कहता है कौन है ash ये? तभी ash कहता है ये मल्टीवर्स के पावरफुल मास्टर में से एक है टोबियस। और टोबियस ये जानकर बहुत खुश हो जाता है और टोबियस वो अननोन मास्टर के साथ बैटल करना चाहता था। तभी अननोन मास्टर भी उसके साथ बैटल करने के लिए तैयार हो जाते हैं और अननोन मास्टर और टोबियस का बैटल शुरू हो जाता है। टोबियस अपने डार्कराई को निकाल लेता है और अननोन मास्टर भी अपने डार्कराई को, दोनों एक दूसरे के खिलाफ डार्कराई इस्तेमाल कर रहे थे और अननोन मास्टर का डार्कराई बहुत ही पावरफुल होता है और शाइनी कलर का होता है। तभी अननोन मास्टर का डार्कराई को अननोन मास्टर कहते हैं Darkrai dark pulse and dreamy calls. तभी दोनों अटैक एक साथ करता है डार्कराई और टोबियस के डार्कराई को भनक भी नहीं पहुंचती। तभी डार्कराई हिट हो जाता है और टोबियस भी बोलता है इतना पावरफुल और इतना स्पीड तो ठीक है डार्कराई हमारे भी टाइम में आ चुका है शैडो बॉल। तभी शैडो बॉल अननोन मास्टर के डार्कराई को लगने वाला होता है। तभी तो गाइस न्यू सीरीज में स्वागत है ash वर्सेस मास्टर डैड का। तो वीडियो को पूरा देख लेना और इस सीरीज़ को सपोर्ट भी करना, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करूंगा सीरीज़ को और वीडियो को मैं शुरू कर लेता हूँ। तभी ash और टोबियस के बीच फाइट हो रहा होता है और दोनों बहुत अपनी ताकत लगा के लड़ते हैं और ash अपने चारिज़ार्ड को इस्तेमाल कर रहा था, टोबियस अपने डार्कराई को इस्तेमाल कर रहा था और दोनों बहुत देर तक फाइट करते रहते हैं और दोनों बहुत ही पावरफुल बन चुके थे। यहाँ तक यूनिवर्स चैंपियन के खिताब में थे वो दोनों और वो दोनों बनना चाहते थे यूनिवर्स Pokemon मास्टर।
तभी ऐश अपने चार्जर की मदद से टोबियस को हराना चाहता था और हराने में कामयाब भी हो जाता है और ऐश बन चुका था मास्टर रैंक के लिए परफेक्ट। तभी ऐश को और दो ट्रेनर को हराने के बाद वो मास्टर रैंक में पहुँचने वाला था और मास्टर रैंक में पहुँच के वो उसकी बैटल होने वाली थी पोकेमोन यूनिवर्स मास्टर के साथ। तभी ऐश देखता है कि उसके सामने दो ट्रेनर हैं, एक है रेड और एक है गैरी। तो ऐश हैरान हो जाता है कि किसके साथ बैटल करेगा। तभी ऐश कहता है ठीक है गैरी, हमारी राइवल को फिर से आगे बढ़ाते हैं। तभी ऐश गैरी के साथ बैटल करता है और टोबियस जो हार चुका था वो रेड के साथ, क्योंकि टोबियस भी मास्टर रैंक में पहले से ही था और ऐश के साथ हारने के बाद भी उसका रैंक उतना कम नहीं होता जितना होना चाहिए। तभी ऐश और गैरी का और टोबियस और रेड का बीच बैटल हो जाता है और हमें दूसरे सीन में दिखाया जाता है कि इस वर्ल्ड का पोकेमॉन मास्टर एक ट्रेनर है जो कि बोलता है मैं शर्त लगा सकता हूँ ऐश जीतेगा। तभी वो पोकेमॉन मास्टर ट्रेनर बोलता है अपने ग्रैंड मास्टर को। यहाँ पता चलता है कि पोकेमॉन मास्टर ट्रेनर से भी ऊपर कोई है, वो है ग्रैंड मास्टर। तभी ग्रैंड मास्टर कहते हैं कि मुझे तो लगता है कि रेड जीतेगा सारे बैटल को। तभी पोकेमॉन मास्टर और ग्रैंड मास्टर के बीच शर्त लग जाती है और पोकेमॉन मास्टर ऐश के सपोर्ट में होते हैं और ग्रैंड मास्टर रेड के सपोर्ट में। तभी सीन चेंज होता है और उधर फाइट चल रही होती है ऐश और गैरी और रेड और टोबियस के बीच में। और ऐश और गैरी की फाइट में गैरी अपने इलेक्ट्रिक वायर को चूज़ करता है और ऐश अपने इन्फर्नेप को चूज़ करता है। और इन इन्फर्नेप को इलेक्ट्रिक वायर हराने में बहुत मज़ा था क्योंकि इन्फर्नेप और इलेक्ट्रिक वायर का भी राइवलरी चल रहा था। तभी ऐश अपने इन्फर्नेप को मार्क पंच करने बोलता है और गैरी उधर से अपने इलेक्ट्रिक वायर को थंडर शॉक करने बोलता है। ये दोनों अटैक टकरा जाते हैं पर उतना फ़र्क नहीं पहुंच रहा था। तभी पोकेमॉन मास्टर देख के कहते हैं देखा ग्रैंड मास्टर ऐश के इन्फर्नेप में कितना जोश और जुनून है। तभी ग्रैंड मास्टर कहते हैं तुमने ये नहीं देखा होगा, देखो रेड और टोबियस के बीच में रेड अपने म्यूटू की मदद से कैसे टोबियस को पीछे ढकल रहा है। तभी फिर से ऐश अपने इन्फर्नेप को ओवर हीट करने बोलता है और गैरी भी अपने इलेक्ट्रिक वायर को थंडर पंच करने बोलता है और ओवर हीट सीधा इलेक्ट्रिक वायर को लग जाता है, पर इलेक्ट्रिक वायर ओवर हीट को चीरते हुए थंडर पंच मार्क पंच के ऊपर लगा देता है, यानी कि इन्फर्नेप का मार्क पंच और गैरी के इलेक्ट्रिक वायर का थंडर बोल्ट टकरा जाते हैं और एक धमाका होता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि दोनों के दोनों पोकेमॉन अभी तक खड़े थे। तभी ऐश अपने इन्फर्नेप को।
फायर ब्लेज करने बोलता है और उधर से गैरी भी अपने इलेक्ट्रोवायर को सबसे पावरफुल मूव हंड्रेड के थंडर बोल्ट करने बोलता है। तभी ये दोनों एक दूसरे के साथ टकरा जाते हैं और एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है और दोनों के दोनों pokemon नीचे गिरे हुए होते हैं। तभी रेफरी कहता है कि गैरी और ash के pokemon में से कोई भी अभी बैटल कर नहीं पा रहा, तो दोनों के दोनों मैच डाई हुआ। तभी हमें उधर टोबियस और रेड का दिखाया जाता है बैटल और टोबियस का डार्क डार्कराई बहुत ही डैमेज पहुंच रहा था। ash के साथ भी उसने बैटल करके हार चुका था और रेड के साथ भी अब हार रहा था। तभी रेड अपने म्यूटू को जाइंट शैडो बॉल करने बोलता है। तभी टोबियस भी अपने डार्कराई को चेंज करके लूगिया को भेजता है और एरो ब्लास्ट करने बोलता है, पर म्यूटू का जाइंट शैडो बॉल एरो ब्लास्ट को चीरते हुए टोबियस के pokemon को हरा चुका होता है। और इस यूनिवर्स में रूल था, जो भी एक बैटल एक pokemon हारेगा वो हारा पूरे राउंड को हार चुका है। तभी रेड टोबियस से जीत जाता है, क्यों क्योंकि रेड ने टोबियस के एक pokemon को हरा चुका था।